बकरी चराने वाला बना रातों रात करोड़पति। चालीस रुपए लगाया और एक करोड़ पाया। सुबह घर से निकला चालीस रुपए लेकर उधार, दोपहर घर लौटते ही हो गया था सपना साकार। जो कल था दाने दाने को मोहताज, आज करने लगा पैसों पर राज। पति पत्नी में होती थी रोज लड़ाई, लॉटरी के चक्कर में नहीं करता था कमाई। जिस गांव के लोग कभी नहीं पूछते थे कैसे हो भाई, आज गले लगा कर दे रहे हैं बधाई। जिसे घर के लोग कहते थे निकम्मा बेचारा, आज मजदूर बन गया गाँव का चमकता सितारा। कहते हैं किस्मत जब देती है तो छप्पर फाड़ कर देती है। आज ऐसा ही कुछ हुआ एक बकरी चरवाहा मजदूर के साथ। सुबह में बकरी चराने निकला था, दोपहर घर आते ही उसकी जिंदगी पूरी तरह बदल चुकी थी। घर का नजारा देख वह दंग रह गया, क्योंकि वह बन चुका था करोड़पति। अभी तक।
दोस्तों, आप देख रहे हैं पुराने नोट और सिक्कों का सबसे बड़ा और असली बायर का एक विश्वसनीय यूट्यूब चैनल और मैं अविनाश यादव तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस एक और नए वीडियो में। अगर आप पुराने नोट और सिक्कों की तरह तरह की वीडियो देखकर ऊब चुके हैं तथा अभी तक आपको कोई फायदा नहीं हुआ है, यानी कि नोट और सिक्कों की बड़ी बड़ी कीमत तो बहुत सुनने और देखने को मिलती है, लेकिन ऐसा कोई बायर नहीं मिला जो बिना रजिस्ट्रेशन फीस और बिना किसी निजी दस्तावेज के आपके नोट और सिक्के सही कीमत पर खरीदे या फिर आपको बेचने का सही तरीका और आपके नोट और सिक्कों की असली कीमत बताए। तो सबसे पहले तो आप सभी वीडियो को गलत या फिर झूठा समझना बंद कीजिए, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है कि आप किसी भी वीडियो पर भरोसा भी ना करें और आपके नोट और सिक्के भी बिक जाएं। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है कि पुराने नोट और सिक्कों की आपको ज्यादा वीडियो नहीं देखनी है, लेकिन जो भी वीडियो आप देखना शुरू करें उसको एक बार पूरा जरूर देख लें। उससे फायदा यह होगा कि एक तो आपको उस वीडियो में बताई गई सभी बातें समझ में आ जाएगी तथा उसके बाद जब आप अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए उस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे तो आपका वो कमेंट भी सबसे ऊपर दिखाई देगा हाईलाइट में, क्योंकि जो लोग वीडियो को पूरा देखकर और उसको लाइक और शेयर करके कमेंट करते हैं उनका कमेंट और ऑटोमेटिक ही सबसे ऊपर शो होने लगता है। और ये बात तो आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि कोई भी असली बायर वीडियो के नीचे जो आप लोग कमेंट करते हैं उनमें से उन्हीं कमेंट का सबसे पहले जवाब देंगे जो सबसे ऊपर होंगे और जिस कमेंट में नोट और सिक्कों की पूरी जानकारी लिखी हुई होगी। अब पहले आप अपने नोट और सिक्कों की कमेंट लिखना भी सीख लीजिए। उसके बाद मैं आपको मेरे नंबर और हमारी छाह पुराने नोट और सिक्कों की दुकानों का एड्रेस दूंगा, जिनमें से किसी भी दुकान पर आप कभी भी आकर अपने नोट और सिक्के बेच सकते हैं और आपको अपने दुर्लभ मुद्रा के कलेक्शन के अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट या फिर फीस नहीं देनी है। तो सबसे पहले अपने कलेक्शन में से उन नोट और सिक्कों को अलग कर लीजिए जो वीडियो में दिखाए गए हो, यानी कि आप जो भी वीडियो देख रहे हैं और जिस वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं हम। उसके बाद आपको अपने उन सभी नोट और सिक्कों की पूरी जानकारी कमेंट में लिखनी है। जैसे मान लीजिए आप कोई सिक्का बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले लिखें कि आपके पास कौन सा सिक्का है, यानी कि उसकी फेस वैल्यू क्या है, उसको जारी करने का वर्ष क्या है तथा उस पर कौन सा mint mark बना हुआ है। अगर कोई स्मारक सिक्का हो तो उस पर जिस व्यक्ति या इवेंट की पोर्ट्रेट बनी हो उसके बारे में भी लिखकर बताना है। अब मान लीजिए कि आप कोई नोट बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले वही आपको उस नोट की फेस वैल्यू लिखनी है, फिर उसकी सीरियल नंबर और गवर्नर का नाम लिख देना है। सीरियल नंबर में भले ही सात सौ छियासी आ रहा हो या फिर कोई फैंसी और सुपर फैंसी सीरियल नंबर हो, लेकिन आपको पूरी सीरियल जरूर लिखनी है। तो ये तो हो गई आपके नोट और सिक्कों की जानकारी। अब आपको इसी कमेंट में अपना नाम, एड्रेस, फोन नंबर या ईमेल एड्रेस भी जरूर लिखना है, जिस पर असली बायर आपसे संपर्क करके आपके नोट और सिक्कों से जुड़ी कोई और जानकारी ले सके या आपके कलेक्शन को खरीदने के लिए डील कर सके। दोस्तों, अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में आगे दिया घंटी का बटन दबाकर सभी नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे हमारी आगे आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। उसके अलावा जब भी हम आपके नोट और सिक्के खरीदने के लिए आपके किसी भी कमेंट का रिप्लाई देंगे तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे Facebook page real coin company पर देख रहे हैं तो सबसे पहले पेज को फॉलो कीजिए, उसके बाद वीडियो को शेयर कीजिए तथा वीडियो को पूरा देखने के बाद अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए उसके नीचे कमेंट कीजिए। अगर आप अपने सभी नोट और सिक्कों की डिटेल लिख नहीं सकते तो यहां हमारे फेसबुक पेज पर आप अपने नोट और सिक्कों की फोटो और वीडियो भी भेज सकते हैं, लेकिन फोटो और वीडियो साफ सुथरी और अच्छी क्वालिटी में होनी चाहिए, तभी हम उनका अच्छे से मूल्यांकन करके आपको सही कीमत बता पाएंगे। दोस्तों, अब अगर नोट और सिक्कों की बात करें तो पुराने बंद हो चुके पांच सौ रुपए का नोट आपके पास है तो उसे बेचकर आप बड़ी कीमत प्राप्त कर सकते हैं। पांच रुपए का ट्रैक्टर वाला नोट भी आप अभी इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बेच सकते हैं। उसके अलावा राष्ट्रीय एकता वाला दो रुपए का सिक्का या फिर एक रुपए से छोटे जो पैसे वाले या आना वाले सिक्के पड़े हैं तो उन्हें भी आप बड़ी कीमत में बेच सकते हैं।